Hey guys, welcome back to the video. Nifty 50 1.17% down. क्या हो गया ऐसा? लगातार छः दिन की अपनी विनिंग स्ट्रीक को तोड़ दिया आज nifty 50 ने। ऐसा क्या हो गया? चलो बात करते हैं। तो देखो यहाँ पे दो चीज़ें हैं जो हमें यहाँ पे देखने की ज़रूरत है, और मैं तो उसके लिए सोच रहा हूँ। कल कमेंट में मैंने पढ़ा था, किसी ने लिखा था कि मैंने एक हज़ार एक हज़ार के आसपास लिखा था कि एक हज़ार इन्फोसिस के शेयर लिए, आठ परसेंट से ज़्यादा आज डाउन था, तो लगभग उसके मतलब बारह चौदह लाख रुपए एक दिन में आठ साढ़े आठ परसेंट डाउन हो गए होंगे। तो ये चीज़ है। देखो इन्फोसिस और एच यू एल ये दोनों ने मार्केट का मूड ख़राब किया यहाँ पे, और कोई दिक्कत नहीं है। ये जो एक डेढ़ परसेंट मार्केट गिरी है, थोड़ा बहुत और गिरावट होगी। ये उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बीस हज़ार ये जो लेवल है, इसके अंदर थोड़े टाइम तक मार्केट को कंसोलिडेट करना चाहिए इन माय ओपिनियन. बताता हूँ पूरा आगे क्यों। एच यू एल और इन्फोसिस का क्यू वन का क्वार्टर वन का नंबर आया था, और जो कि मार्केट को बहुत ज़्यादा पसंद नहीं आया, और इसने मार्केट के मूड को ख़राब कर दिया, जिसके कारण आप देखोगे कि एच यू एल भी काफ़ी गिरा, इन्फोसिस भी गिरा, इसने टेक महिंद्रा को भी गिरा दिया, मतलब काफ़ी I T stock के अंदर में काफ़ी गिरावट हो गई एक इन्फोसिस के कारण। अभी रिलायंस के क्यू वन के नंबर आएंगे, अगर वो अच्छे आते हैं तो फिर मार्केट के अंदर में बढ़िया मतलब खुशी देखने को हमें मिल सकती है। अब बीस हज़ार का जो लेवल हमने देखा उन्नीस हज़ार नौ सौ सत्तर अस्सी के पास तक चला गया था, तो बीस हज़ार का जो एक लेवल है एक काफ़ी बड़ा साइकोलॉजिकल लेवल है। मतलब ये लेवल ऐसा है कि हर कोई, हर ट्रेडर यहाँ पे सोचेगा कि एक बार मार्केट तो यहाँ से गिरेगी ही। इस कारण से हर कोई यहाँ पे फ़ायदा उठाने की कोशिश करेगा। किसी ने स्विंग पोजीशन बना के रखी है वो एग्जिट करेगा, नॉर्मल किसी ने पोजीशन बना के रखी है तो एग्जिट करेगा कि गिरेगा तो ले लेंगे। तो यहाँ पे काफ़ी सारे लोग सेलिंग प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, मतलब इस टाइप के लेवल्स पे, खासकर ये जो लेवल्स होते देखो सत्रह हज़ार अठारह हज़ार ये भी है साइकोलॉजिकल लेवल, लेकिन जो दस हज़ार का लेवल होता है, जो पंद्रह हज़ार का लेवल होता है, जो बीस हज़ार का लेवल होगा, देन जो पच्चीस हज़ार का लेवल आएगा, ये बड़ा साइकोलॉजिकल लेवल होता है। इस कारण से यहाँ पे एक बड़ा रेजिस्टेंस बनता है जिसको पार करने में मतलब इंडेक्स को थोड़ी सी इशू आती है। अब देखो अगर ये चला जाता बीस हज़ार के ऊपर तो वो उतना स्ट्रॉन्ग मूव नहीं कहलाता कि एक बार में ही ऊपर चला गया, लेकिन अगर उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बीस हज़ार के बीच में या फिर बीस हज़ार से थोड़ा नीचे कुछ टाइम तक यहाँ पे कंसोलिडेट करता है, कुछ टाइम तक यहाँ पे बेस बनाता है, देन अगर ऊपर की तरफ अप मूव लेता है तो वो एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग अप मूव माना जाएगा एंड वहाँ पे उस रैली पे भरोसा किया जा सकता है।
तो ये चीज़ें हैं, छोटी-छोटी गिरावटों से हमें परेशान नहीं होना चाहिए। और एक चीज़ है जो कि जैसा कि मैंने कमेंट्स में भी पढ़ा, काफ़ी सारे लोग बोल रहे थे, देखो होता क्या है, एक होते हैं न्यू इन्वेस्टर, एक होते हैं थोड़े से एक्सपीरियंस्ड इन्वेस्टर। जो न्यू इन्वेस्टर है, मार्केट जब रैली करती है तो भी वो दुखी होते हैं, जब मार्केट गिरती है तो भी दुखी होते हैं। मार्केट जब रैली करती है तो नए इन्वेस्टर इसलिए बिगनर इन्वेस्टर दुखी होते हैं कि इतना चढ़ गया, अब गिर न जाए, अब गिर न जाए, अब गिर न जाए, इसलिए दुखी होते हैं। और जब गिरती है मार्केट तो वो ये सोच के गिरती है कितना गिर गया और गिर जाएगा, कितना गिर जाएगा, डर के दुखी होते हैं। लेकिन वहीं एक जो एक्सपीरियंस इन्वेस्टर होता है वो मार्केट चढ़ती है तो खुश होता है कि बढ़िया है, प्रॉफिट हो रहा है, अच्छी बात है। और जब मार्केट गिरती है तो भी खुश होता है कि और अच्छी बात है, हमें कम प्राइस पे स्टॉक उठाने का मौका मिल रहा है या एनएवी उठाने का मौका मिल रहा है। तो यही अंतर एक हो जाता है एक बिगनर इन्वेस्टर में और एक एक्सपीरियंस इन्वेस्टर में कि जो बिगनर इन्वेस्टर है वो दोनों जगह पे जब प्रॉफिट हो रहा है तो भी दुखी है, जब नुकसान हो रहा है तो भी दुखी है। और एक, एक, एक एक्सपीरियंस जो इन्वेस्टर है वो प्रॉफिट हो रहा है तो भी खुश है और जो नुकसान हो रहा है तो भी खुश है, मतलब वो नुकसान में भी फ़ायदा सोच ले रहा है कि कैसे इसका फ़ायदा उठाया जाएगा। तो ये चीज़ें हैं, इन सब चीज़ों से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये एकदम समझने वाली चीज़ थी। जो भी थोड़े एक्सपीरियंस्ड इन्वेस्टर हैं या थोड़े टाइम से मार्केट में, उन्हें पता है कि साइकोलॉजिकल लेवल्स पे मार्केट थोड़ा रिएक्ट करता ही है। तो यहाँ पे परेशान, और ये अच्छी चीज़ है कि यहाँ पे मार्केट रुका है, थोड़ा टाइम दे और बेस बना के ऊपर चले तो हमें और अच्छी लंबी रैली देखने को मिल सकती है। इसका और कुछ एक्स्ट्रा रीज़न कहीं से कुछ नहीं है, बस यही है कि 20,000 एक साइकोलॉजिकल लेवल है एंड जो Q1 के नंबर्स आए उसने थोड़ा मार्केट को डिस्टर्ब किया है बस।